हेलो दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ उत्तरपरदेश के महराज गंजिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये गए लाल कलर के बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और आप और भी जिले के बारे में जानना चाहते हैं यह जिला भारत देश के उतरपरदेश राज में इस्तित, उतरपरदेश के कुल 75 जिलो में से एक जिला महराज गंजिला के नाम से जाना जाता है। इस जिले का headquarter office महराज हन सहर में इस्तित है और महराज गंजिला गोरखपुर डिवीजन के अंतरगत आता है। इस जिला उत्तरपरदेश राज के पुरुदिशा की ओर का जिला काराता है जिसके कारण महराज गंजिले की सीमा बिहार राज और नेपाल डेश से मिलती है। महराज गं जिला पहले गोरखपूर जिले का एक मतपुर हिस्सा हुआ करता था लेकिन अब महराज गं जिले को गोरखपूर जिले से अलग किया जा चुका है महराज गंजिले के पड़ोसी जिरे का नाम उत्तर प्रदेश का गोरतपूर जिला, उत्तर प्रदेश का कुषी नगर जिला, सिधार्थ नगर जिला और बिहार का पच्मिच अमपारन जिला है महराज गंजिला में 4 तैसील, 12 ब्लोक, 1 लोकसवा, 5 विधान सवा, 18 पुलिस इस्टेशन, 192 डांक घर, 17 सरकारी अस्पताल, 5 नगर पंचायत, 2 नगर पाली का परिसद, 102 नयाई पंचायते, 929 ग्राम पंचायते, 7 सहर और 1265 गाओं में बटा हुआ है छेतरपल की बात करें तो, महराज गंजिले की कुल छेतरपल, 2955 वर किलोमीटर में फैला हुआ है इस जिला में रहने वाले कुल परिवारों की संक्या, 4,26,570 के करीब है आबादी की बात करें तो, 2011 के जनगरना के अमसार, महराज गंजिले की कुल आबादी 26,85,000 के करीब है जिसमें पुरुष की आबादी 13,82,000, तथा महिला की आबादी 13,03,000 के करीब है इस जिले की आउस्ट लिंगन रुपात 9,43 के करीब है, यानि की 1,000 पुरुष पर 9,43 महिला है इस जिला में हिंदु धर्म की आबादी 81,000 परतिसत तथा मुस्लिम धर्म की आबादी 18,000 परतिसत है महराज गंजिले की मुख नदी का नाम छोटी गंड़क, बड़ी गंड़क, रोहनी नदी, चंदर नदी, राप्ती नदी है राप्ती नदी के किनारे पर बसा याज जिला उत्तर परजिस की राधाने लखनव से मज 293 किलोमीटर तथा देश की राधाने दिल्ली से लगबग 827 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है महराज गंड़क की इतिहास के बारे में बात करें तो याज जिला हिमाला के निचली तटी पर बसा हुआ है और याज जिला प्राचीन काल से ही चर्चित है यह जिला हिमाले से 15 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है जिसके कारण यह जिला काफी मौत पूर और उप जाओ है सिच्छा की बात करें तो इस जिले में कई ऐसे छोटे बड़े स्कूल वो कॉलेज हैं जिससे यहां के लोग अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं महराज गंजिले के कुल सचर्टा दर 64% है यानि कि यहां के आबादी के अनुसार 64% लोग पढ़े लिके हैं महराज गंजिले के आबादी के अनुसार 26,85,000 आबादी में कुल 14,20,000 लोग पढ़े लिखे हैं जिसमें पुरुस्व अमयला दोनों सामीर है बेउसाय की बात करें तो इस जिले के मुख्य बेउसाय खेती है और राप्ति नदी और गंडग नदी के किनारे पर बसे होने के करण यहां की मिट्टी काफी उप जाओ है इस जिले के मुख्य फसलों का नाम धान, गेहू, मक्का, जवार, तिलहन और अरहन आदी है सडक रास्ते की बात करें तो इस जिले की सडके उत्तर परदेश और बिहार राजी के बहुत बड़े-बड़े सरों वग्छोटे सरों से जुड़ी हुई है इस जिले के माध्यम से नेशनल हाईबे संक्या 31 और नेशनल हाईबे संक्या 731 गुजरती है रेलबे इस्टेशन की बात करें तो इस जिले में कई ऐसे इस्टेशन है जिससे आसपास जिले और देश के बड़े-बड़े सोरों से जुड़ी हुई है और इस जिले के मुख रेलबे शेशन का नाम महराजगर रेलबे श्टेशन है और नोतनवा रेलबे श्टेशन और सिस्वा बजा रेलबे श्टेशन है दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजीगा अपने दोस्तों साथ सेर करकर अगर आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर देजेगा